इस वीडियो में हम अगला सेल ऑर्गेनल पढ़ना शुरू करेंगे जिसका नाम है Golgi Bodies. इसके और भी अलग-अलग नाम हैं जैसे Golgi complex, Golgi apparatus, Dalton complex, lipochondria, dictyosomes और इंटरनल रेटिकुलर एपरेटस। पिछली वीडियो की तरह यहाँ पर भी हम सबसे पहले Golgi Bodies से रिलेटेड डिस्कवरीज के बारे में जानेंगे। इस सेल ऑर्गेनल को सबसे पहले देखा था इटालियन न्यूरोलॉजिस्ट Camillo Golgi ने, जब वो स्टडी कर रहे थे nerve cells of barn owl, और उन्होंने देखा कि these cells contain an internal reticular network which stains black with the silver stain, और इस स्ट्रक्चर को उन्होंने कहा एपरेटो रेटिकुलर इंटरनो, मतलब इंटरनल रेटिकुलर एपरेटस। तो इस इंटरनल रेटिकुलर एपरेटस को Golgi Bodies नाम किसने दिया? Camillo Golgi के स्टूडेंट्स रमन और केजाल, इन्होंने इस सेल ऑर्गेनल को अपने सर के नाम पे नाम दिया Golgi Bodies. याद रखिए, लिखते वक्त हमेशा जी कैपिटल में लिखिए। इसे ही बेकर ने 1951 में लिपोकॉन्ड्रिया नाम दिया, क्योंकि इस सेल ऑर्गेनल में बहुत ज्यादा लिपिड कंटेंट होता है, इसलिए lipochondria. Originally this cell organelle was known to be a network, तो इन्हें डिक्टियोसोम्स भी कहा जाता है। ग्रीक वर्ड डिक्टाइज का मतलब है नेट। अब हिस्ट्री के बाद इस सेल ऑर्गेनल का Occurrence और Distribution हम जानेंगे। ये भी एक मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनल है, तो ये प्रोकैरियोट्स में नहीं रहेगा, सिर्फ यूकैरियोट्स में ही रहेगा। पर कुछ यूकैरियोटिक सेल ऐसे भी है जिनमें Golgi Bodies नहीं होती है, जैसे कि कुछ फंगल सेल्स, ब्रायोफाइट्स और टेरिडोफाइट्स के sperm cells, mature sieve tube cells of plants, mature sperm cells और आरबीसीज ऑफ एनिमल्स। अब प्लांट सेल्स और एनिमल सेल्स में इनके Distribution में थोड़ा सा फर्क होता है। In higher plants they are found scattered throughout the cytoplasm, मतलब नो ऑर्डरली Distribution. और वही एनिमल सेल्स में जब आप देखोगे तो Golgi Bodies are localised. उदाहरण के तौर पे नर्व सेल्स में Golgi Bodies की पोजीशन सरकम न्यूक्लियर होती है और एक्टोडर्मल या फिर एंडोडर्मल सेल्स में न्यूक्लियस और पेरिफेरी के बीच में Golgi Bodies आपको दिखेंगे। तो जब कभी भी कोई आपको कहे कि किसी यूकैरियोटिक सेल में Golgi Bodies कहाँ होते हैं बताओ, तो आप इन्हें न्यूक्लियस के और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास ढूंढोगे। ये भी एक नेटवर्क की तरह ही दिखने वाला स्ट्रक्चर है।
अब Golgi Bodies का Chemical Composition देखते हैं। Golgi Bodies में करीब 60% तक लिपिड मटेरियल होते हैं, इसीलिए तो इसे लिपोकॉन्ड्रिया कहा जाने लगा ना। और इसमें बहुत से एंजाइम्स भी होते हैं। यही एंजाइम्स प्रोटीन मॉडिफिकेशन में काम में आते हैं। इसके बारे में आप समझ जाओगे जब हम इसके फंक्शंस के बारे में जानेंगे तब। अब हम देखेंगे कि Golgi Bodies दिखती कैसी है। डाल्टन और फेलिक्स ने 1954 में सबसे पहले डिस्क्राइब किया था Golgi Bodies का ultra structure with the help of electron micrograph. Golgi complex को देखने पर आपको लगेगा कि ये बहुत सारे मेम्ब्रेन बाउंड बॉडीज का ग्रुप या फिर एग्रीगेट है, जो कि एक आर्क की तरह दिखता है। Golgi Bodies के भी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की तरह तीन बेसिक कंपोनेंट्स होते हैं। पहला सिस्टर्न मतलब फ्लैटेंड सैक जो कि एंजाइम से फिल्ड होते हैं, दूसरे वेसिकल्स और तीसरे tubules. The number of associated cistern in the stack varies with the cell type and the physiological state of the cell. So Golgi complex is made up of hollow and flat membrane bound sac placed parallel to each other, मतलब कि सिस्टर्न पैरेलली प्लेस्ड होती है और हर दो सिस्टर्न के बीच में इंटरसिस्टर्नल रीजन होता है। आप याद रखिए कि cisternae are the smallest functional units of Golgi apparatus. कभी-कभी एग्जाम में ऑप्शन में होता है dictyosomes are considered as units of Golgi complex. तो हर सिस्टर्नी के दो फेजेस होते हैं। जो कॉन्वेक्स है वो है सिस फेस या फिर फॉर्मिंग फेस, और जो कॉन्केव है वो है ट्रांस फेस या फिर मैच्योरिंग फेस। अब इस सिस फेस को फॉर्मिंग फेस और ट्रांस फेस को मैच्योरिंग फेस क्यों कहते हैं, तो वो आपके समझ में आएगा जब हम Golgi Bodies की वर्किंग या फिर Golgi Bodies के फंक्शंस देखेंगे तब। होता क्या है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से जब कोई प्रोटीन आता है तो वो वेसिकल्स में एनक्लोज्ड होता है। अब ये वेसिकल रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से निकल के साइटोप्लाज्म से होते हुए Golgi Complex के सिस फेज में या फिर फॉर्मिंग फेज को आकर फ्यूज होती है और खुद में का जो प्रोटीन है या फिर और भी दूसरा कोई कंटेंट है वो यहाँ पर आकर खाली कर देती है। तो इससे आपको समझ आया होगा कि क्यों हर बार Golgi Bodies एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास में नजर आती है।
अब फॉर्मिंग फेज से ये प्रोटीन अंदर जाते हैं इन सिस्टर्नी में, जहां पर उन्हें केमिकली मॉडिफाई किया जाता है बाय द एंजाइम्स और फिर ये वेसिकल्स में पैक किए जाते हैं। अब ये वेसिकल्स जिनमें मॉडिफाइड प्रोटीन है वो इस ट्रांस फेज या फिर मैच्योरेशन फेज से बाहर निकल जाएंगे। तो जिस फेज से प्रोटीन Golgi Bodies के अंदर जाते हैं मॉडिफाई होने के लिए या फिर तैयार होने के लिए, तो उन्हें फॉर्मिंग फेज या फिर सिस फेज कहते हैं। और जिस फेज से वो मॉडिफाई होकर या फिर तैयार होकर या फिर मैच्योर होकर निकलते हैं तो उसे मैच्योरेशन फेज या फिर ट्रांस फेज कहते हैं। इस पर बहुत सी बार क्वेश्चन पूछा जाता है। इस ट्रांस फेज के साथ एक सेक्युलर स्ट्रक्चर एसोसिएटेड होता है जिसे गर्ल रीजन कहते हैं, जी ई आर एल, जहां पर G stands for Golgi bodies, E R stands for endoplasmic reticulum and L stands for lysosomes. This term indicates that it has been interpreted as a region of endoplasmic reticulum near Golgi bodies which is involved in the production of lysosomes. So GERL is found to be involved in the origin of primary lysosomes. Now let us see the functions of Golgi bodies. सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन जो Golgi Bodies परफॉर्म करते हैं वो है पैकेजिंग। जैसा कि मैंने बताया, मटेरियल को वो केमिकली मॉडिफाई करते हैं और फिर रिलीज करते हैं टू द ट्रांसपोर्ट वेसिकल। दूसरा इंपॉर्टेंट फंक्शन जिस पर बहुत सी बार क्वेश्चन होता है वो है secretion. So Golgi bodies are the secretory organs of the cell. जैसा कि यहां आपको दिख रहा है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से आया हुआ प्रोटीन इस Golgi Complex में मॉडिफाई किया जाता है और फिर इस वेसिकल में पैक करके मैच्योरेशन फेज से बाहर निकल के सेल मेम्ब्रेन की तरफ लाया जाता है। फिर ये वेसिकल सेल मेम्ब्रेन के साथ फ्यूज होकर खुद में का मटेरियल रिलीज कर देती है या फिर सिक्रीट कर देती है। तो आप कह सकते हो कि Golgi bodies modify, sort, pack and dispatches the material synthesized in the cell to various targets like the plasma membrane and the lysosomes. इसलिए बहुत सी बार कहा जाता है कि Golgi bodies are the traffic police of the cell. Golgi bodies are important site for formation of glycoproteins and glycolipids.
Golgi bodies are involved in the formation of lysosomes, vacuoles, secretory vesicles, cell wall and plasma membrane. Golgi bodies के वेसिकल्स कैल्शियम और मैग्नीशियम पेक्टेट सिक्रेट करते हैं, जो कि मिडिल लैमेला के कंपोनेंट्स है। और प्लांट सेल्स में साइटोकाइनेसिस के वक्त Golgi Bodies सेल प्लेट बनाने में मदद करते हैं। अब आखिर में आप याद रखिए कि Golgi bodies forms acrosomes during spermiogenesis. तो ये हो गए Golgi Bodies के फंक्शंस। अब आपके चार्ट में लास्ट कॉलम में एक्स्ट्रा पॉइंट्स में आप लिखिए कि जो Camillo Golgi थे उन्होंने एक स्टेनिंग टेक्निक डेवलप की थी for studying histological details of the nerve cells. उसे उन्होंने ब्लैक रिएक्शन कहा था। And black reaction uses a weak solution of silver nitrate. Camillo Golgi को एस आर केजाल के साथ 1906 का नोबेल प्राइज दिया गया था। So this is about Golgi bodies. आशा करता हूं कि Golgi Bodies पर का ये वीडियो आपके लिए मददगार साबित हुआ है। अब अगले वीडियो में हम स्टडी करेंगे लाइसोसोम्स।